हेलो, आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
दबा दिया, आगे बोलो।
सो गाइस, क्या आप भी बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया में अपने गेम प्ले को रिकॉर्ड करना चाहते हो? क्या आप भी चाहते हो कि आप अपने क्लचेस को अपलोड करो यूट्यूब पे? क्या आप भी चाहते हो कोई टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो बनाना? बट यार जब भी आप अपना गेम प्ले रिकॉर्ड करने जाते हो भाई, आपका डिवाइस काफ़ी ज़्यादा लैग करने लगता है, काफ़ी ज़्यादा हीट करने लगता है, या फिर आपका FPS drop होने लगता है। बाकी गाइस, अगर आपके पास एक बढ़िया सा डिवाइस है तो भी अगर आपको कोई इशू देखने को मिलता है, जैसे कि कभी क्वालिटी ख़राब आ जाती है वीडियो की, कभी ऑडियो लैग हो जाता है, कभी वीडियो लैग हो जाता है, तो भाई इन सारे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहते हो तो यार I promise you भाई, आप वीडियो क्लास में काफ़ी ईजिली समझ जाओगे आपको अपना गेम प्ले कैसे बिना किसी भी एरर के रिकॉर्ड करना है, full HD, full ultra HD quality के साथ अपने चैनल पे कैसे अपलोड करना है। तो भाई इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हेलो एंड व्हाट्सअप guys, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी का बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top 3 best screen recorder for Battlegrounds Mobile India, जिसमें कि आपको कोई भी एरर देखने को नहीं मिलता है। अब यार ये तीनों के तीनों जो मैं आपको बताऊंगा भाई वो लो एंड डिवाइस में भी सपोर्ट करते हैं, साथ ही साथ यार इसमें आपको अल्ट्रा HD quality भी देखने को मिलता है, कोई भी FPS drop देखने को नहीं मिलता है। इन सारे फीचर्स को मैं एक्सप्लेन करूँ तो यार इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। बाकी गाइस मैं आपको वीडियो के लास्ट में एक बोनस स्क्रीन रिकॉर्डर भी बताऊँगा जो कि काफ़ी OP होने वाला है, तो भाई वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस बात करते हैं हम सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डर की। तो सबसे पहला अपना स्क्रीन रिकॉर्डर है वो यार एडवांस स्क्रीन रिकॉर्डर है। जैसा कि आप ये देख सकते हो भाई, ये आपको प्ले स्टोर पर देखने को मिल जाएगा। इसकी डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। भाई काफ़ी OP screen recorder है। चलो फटाफट से इसको मैं ओपन करता हूँ, सारे सेटिंग्स और फीचर्स मैं आपको वहीं पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यार जैसे ही आप एडवांस स्क्रीन रिकॉर्डर को ओपन करोगे आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको कुछ परमिशन देने होते हैं। यहाँ पे अलाउ पे क्लिक करके अलाउ कर देना है, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, फिर अलाउ करना है एंड कैंसिल कर देना है। अब देखो यार मैं आपको बता देता हूँ आपके इसके सेटिंग्स। तो सेटिंग्स में जाना है। मैजिक बटन क्या होता है यार, जब भी आप वीडियो को रिकॉर्ड करते हो तो आपको स्क्रीन पे एक सर्कल टाइप का देखने को मिलता है कुछ ऐसा। तो यार आप इसकी ओपेसिटी यहाँ से बढ़ा घटा सकते हो, या फिर आप चाहो तो इसे हटा भी सकते हो कि भाई हमको यहाँ से नहीं कंट्रोल करना है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा इसे हटा लो भाई, क्योंकि गेम प्ले वीडियो में अगर ये दिखता है तो भाई इंप्रेशन अच्छा नहीं होता यार, मतलब एक वाटर मार्क सही नहीं लगता है, ठीक है। उसके बाद रिकॉर्डिंग इंजन आपको न्यू एडवांस इंजन रहने देना है। अगर आपके पास लो एंड डिवाइस है तो बेसिक कर देना, ठीक है। मेरा बढ़िया डिवाइस है तो मैं इसे यही रहने देता हूँ। स्टॉप ऑप्शन मैं आपको रिकमेंड करूँगा स्टॉप ऑन स्क्रीन ऑफ कर लो, क्योंकि जैसे ही आप स्क्रीन का बटन टैप करोगे, ऑफ करोगे यानी कि लॉक करोगे, वैसे ही आपका रिकॉर्डिंग जो है वो बंद हो जाएगी। ये काफ़ी बढ़िया होता है। जैसे मान लो आपका चिकन डिनर हो गया, आप रिकॉर्डिंग बंद करना चाहते हो तो भाई ये बटन टैप कर दो, सिंपली आपका बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी बढ़िया है, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा। या आप नोटिफिकेशन भी यूज़ कर सकते हो।
फिलहाल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो यार वीडियो रिजोल्यूशन आप अपने हिसाब से रख लेना। मैं आपको रिकमेंड करूँगा 180p, ठीक है। वीडियो बिट रेट जो है मैं आपको रिकमेंड करूँगा 10 Mbps आप रख लेना। फ्रेम रेट यार सबसे ज़्यादा आपको रखना है 60 FPS, ठीक है। अगर आपके पास बढ़िया डिवाइस नहीं है तो आप 48 कर लो, बाकी 60 रखना है यार। वीडियो ओरिएंटेशन आपको ऑटो रहने देना है। रिकॉर्ड ऑडियो में आप इंटरनल ऑडियो कर लो, ठीक है, आपको यहाँ पे सिंपली कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको यूज़ कैमरा, अगर आप चाहते हो कि आप फेस कैम के साथ वीडियो रिकॉर्ड करो तो यार यहाँ पे यूज़ कैमरा कर सकते हो। लोगो एंड टेक्स्ट, मतलब आप अपने स्क्रीन पे कुछ लिखा हुआ दिखा सकते हो, जैसे गूगल पे, पेटीएम, ये सब नंबर दे सकते हो। शो टचेस, जैसा कि आप ये देख सकते हो, ये जो टच शो कर रहा है कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जहाँ आप क्लिक करोगे। आउटपुट फोल्डर आप कर सकते हो, मतलब हमें चीप में चाहिए यानी कि SD card में चाहिए या फिर इंटरनल स्टोरेज। तो यही कुछ बेसिक सेटिंग है यार जो कि आप इसमें कर सकते हो। काफ़ी इजीली आपको सब कुछ करने के बाद यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करते ही आपको स्टार्ट now पे क्लिक करना है। स्टार्ट now पे क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो यार यही है वो मैजिक बटन जिसकी मैं बात कर रहा था। मैं रिकॉर्डिंग ऑन करूँगा तो ये हट जाएगा। अगर आपको रिकॉर्डिंग ऑफ करना है तो आप काफ़ी इजीली जो है अपना लॉक बटन जो साइड में आपको मिलता है उसे आप टैप कर सकते हो। तो भाई ये कुछ सेटिंग्स थी एडवांस screen recorder में जो कि आप काफ़ी ईजिली जो है समझ सकते हो और काफ़ी ईजिली इससे रिकॉर्ड कर सकते हो। इस बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट स्क्रीन रिकॉर्डर जिसका नाम है AZ screen recorder. तो आपको कुछ सबसे पहले ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे दो बार टैप करना है अपने स्क्रीन पे, उसके बाद यहाँ पे टर्न it on करना है, अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो यार अपना जो है कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आप रिजोल्यूशन अपने हिसाब से चूज़ कर लेना, ठीक है। बिट रेट अपने हिसाब से इसे ऑटो रहने देना। मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप इसे ऑटो ही रहने देना। फ्रेम रेट जो है आप 60 FPS कर लो, ठीक है। ओरिएंटेशन ऑटो रहने दो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिकॉर्ड ऑडियो ये अपने हिसाब से कर लेना यार, ठीक है। आपको परमिशन देना पड़ेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे hide the record window during recording, यानी कि आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो एक मतलब सर्कल टाइप का आपको देखने को मिलता है, वो हाइड हो जाएगा इससे, ठीक है। मैजिक बटन मैंने आपको बता दिया यार पिछले में ही। स्टॉप ऑप्शन मैं आपको अगेन रिकमेंड करूँगा स्टॉप ऑन स्क्रीन ऑफ, क्योंकि जैसे ही आप लॉक बटन प्रेस करोगे ऑफ हो जाएगा स्क्रीन, तो जो कि काफ़ी बढ़िया है। और बाकी सब तो यार आपको पता होगा। काउंट डाउन बिफोर स्टार्ट, मतलब आप रिकॉर्ड करने जा रहे हो, जैसे ही टैप करो कि भाई चलो अब इस रिकॉर्ड करना है, तो आपको कुछ काउंट डाउन देखने को मिलेगा 3 2 1 एंड then recording start हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा स्क्रीनशॉट, कैमरा, ब्रश। ब्रश क्या है यार, ब्रश इनेबल करोगे तो ऐसा कुछ देखने को आ जाएगा, जिससे कि आप अपने स्क्रीन पे कुछ ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद कैमरा, ऑब्वियसली अगर आप फेस कैम करना चाहते हो तो इसे ऑन कर सकते हो। शो टचेज मैंने आपको बता दिया, टेक्स्ट एंड लोगो भी मैंने आपको बता दिया। आप स्क्रीन के ऊपर उसे दिखा सकते हो कि भाई ये लिखा है, गूगल पे पेटीएम नंबर दे सकते हो भाई। तो ये सारी चीज़ें हैं इनमें सेटिंग्स। आपको सिंपली यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाने के बाद यहाँ इस आइकन पे क्लिक करना है। इस आइकन पे क्लिक करते ही आपका वीडियो जो है रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। काफ़ी ईजिली आप रिकॉर्ड कर लोगे। तो गाइस इस तरीके से आप काफ़ी ईजिली जो है रिकॉर्ड कर पाओगे।
बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट स्क्रीन रिकॉर्डर की, जिसका नाम है नो एड स्क्रीन रिकॉर्डर। तो सिंपली आप इसे ओपन करोगे तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। सिंपली अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे सेटिंग में अपने को काम है, सेटिंग में जाते हैं भाई। उसके बाद यहाँ पे वही काउंट डाउन है, यानी कि आपको कितना काउंट करना है, जैसे 5 4 3 2 1 अगर ऐसे करना है तो यहाँ पे आप इसे बढ़ा सकते हो, मतलब आप पे डिपेंड करता है। Recording engine low end device है तो यार आप इसे एडवांस ही रहने दो। और वैसे अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है तो यहाँ पे आप सेकंड नंबर पे क्लिक कर सकते हो। हाई एंड डिवाइस है तो ये रहने दो। मैजिक बटन मैंने आपको बता दिया भाई, मैजिक बटन क्या होता है, एक सर्कल टाइप का होता है, जैसे आप देख सकते हो ये सर्कल होता है मैजिक बटन। आप इसके पोजीशन चेंज कर सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूँगा इसे डिसेबल रखो भैया, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है स्टॉप ऑप्शन, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। अगेन मैं आपको रिकमेंड करूंगा stop recording on screen off को हमेशा ऑन रखा करो, ठीक है। बाकी आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो आपको कौन सा बढ़िया लगता है भाई। मैं आपको बस बता रहा हूँ क्या क्या सेटिंग्स इसमें है, ठीक है। Pause record when the screen is off, ठीक है, इसे आप डिसेबल रहने दो, ठीक है। उसके बाद यार आपको रिजोल्यूशन में अपने डिवाइस के हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है, आपका कैसा डिवाइस है उसके हिसाब से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको बिट रेट देखने को मिलता है, तो बिट रेट यार ज़्यादा रखोगे तो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी आती है वीडियो की। तो वीडियो मैं आपको रिकमेंड करूँगा बिट रेट काफ़ी ज़्यादा रखने के लिए, बट अगर लो एंड डिवाइस या फिर मिड एंड डिवाइस है तो आप इसे 10 Mbps पे ही रहने देना। फ्रेम रेट हमेशा 60 FPS रहना चाहिए। रिकॉर्ड ऑडियो ऑब्वियसली आपको इनेबल करना होगा भाई अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड ऑडियो बिट रेट भी देखने को मिलेगा, तो इसे हाई करोगे तो बढ़िया क्वालिटी आती है भैया जी। एंड उसके बाद आपको मिलता है यहाँ पे ऑडियो सैंपल रेट, ये सबको आप छोड़ दो यार, ठीक है। आपको यहाँ पे काफ़ी ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो ये सब आपके काम के नहीं है भाई। शो कैमरा, अगर आप चाहते हो कि मतलब आपका फेस दिखे आप जब रिकॉर्ड कर रहे हो तो यार इसे इनेबल कर लो। लोगो इमेज मैंने आपको बता दिया भाई, आपका लोगो या फिर आपका टेक्स्ट जो है वो डिस्प्ले करवाना चाहते हो तो करवा सकते हो। स्क्रीनशॉट अगर आप मान लो गेम के बीच में लेते हो तो किस क्वालिटी में होगा, कैसे होगा, ये सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो ये सारी सेटिंग्स है जो कि आपको करना है अपने डिवाइस के हिसाब से, ये सारी सेटिंग्स कर लेना यार। मैं आपको बस बता रहा हूँ भाई कि आपको क्या क्या इसमें देखने को मिलेगा। बाकी अगर आपको इन सारे स्क्रीन रिकॉर्डर पे फुल्ली डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो भाई मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं आपके लिए बना दूंगा। फिलहाल के लिए आपको वीडियोस में जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही आपका रिकॉर्डिंग जो है कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप इसे ऑन कर लो, ठीक है। आपको नीचे जाना है, नीचे आपको यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को मिलेगा, ऑन कर लो। ऑन करने के बाद आपको कुछ ऐसा ओवरले देखने को मिल जाएगा। जैसे इस पर क्लिक करोगे आपका रिकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे अलाउ करते हैं मेरा रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। गाइस अगर आप वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो जाहिर सी बात है यार आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ यार अगर हो सके तो वीडियो को एक लाइक जरूर से दे देना भाई। बाकी यार अगर आपको कोई भी डाउट है भाई, किसी भी सेटिंग को लेकर कोई भी डाउट है, कमेंट करो, विद इन 1 our मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। एंड यार अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करना, ऐसे ही BGMI से रिलेटेड कंटेंट को टाइम टू टाइम देखने के लिए। गाइस बात करते हैं हम अपने बोनस स्क्रीन रिकॉर्डर की। आपको रिकमेंड करूंगा भाई आपके डिवाइस में जो पहले से दिया गया है स्क्रीन रिकॉर्डर, बोले तो डिफ़ॉल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर, उसे यूज़ किया करो।
तो ये आप देख सकते हो मेरे डिवाइस में पहले से दिए गए। अब देखो यार इसमें आपको काफ़ी ढेर सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे वीडियो का रिजोल्यूशन आप चेंज कर सकते हो। मैं इसी से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली अभी तो चेंज नहीं कर सकता, बट आपके फ़ोन में जो पहले से दिया गया है वो काफ़ी ओपी होता है भाई, काफ़ी उसमें बढ़िया क्वालिटी आती है, कोई भी साउंड डिले नहीं होता है, सिस्टम साउंड, माइक्रोफोन साउंड जो चाहो वो रिकॉर्ड कर सकते हो यार। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है, आप देख सकते हो मैंने दोनों इनेबल कर लिया, तो आप दोनों एक साथ कर सकते हो। तो भाई मैं आपको रिकमेंड करूंगा भाई जो आपके सिस्टम में दिया गया है उसे यूज़ करो, काफ़ी बढ़िया होता है, काफ़ी बढ़िया आपको एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में मैंने आपको top 3 best screen recorder BGMI यानी कि बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया के लिए बता दिया। आप इन रिकॉर्डर्स को यूज़ करके किसी भी गेम की गेम प्ले काफ़ी इजीली रिकॉर्ड कर सकते हो, जिसमें कि आपको इंटरनल ऑडियो, नो वाटरमार्क, साथ ही साथ नो ऑडियो डिले एंड यार ये लो एंड डिवाइस के लिए स्पेशली बनी हुई है, तो काफ़ी इजीली आप इसे किसी भी डिवाइस में यूज़ कर सकते हो। सो गाइज I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ भाई लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, क्योंकि ऐसे ही BGMI से रिलेटेड अपडेट्स यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम देखने को मिलता रहता है। गाइस आप देख सकते हो यार 15K के काफ़ी करीब हैं, तो भाई हो सके तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, ताकि ऐसे ही कंटेंट आप टाइम टू टाइम रेगुलरली देख सको। तो गाइस मिलता हूँ आपसे एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। Thank you so much for watching. Please stay home, stay safe and take care. Thank you.